हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 18 Apr से लेकर 24 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और अगर आप personal tarot astro session book कराना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि देखिए नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए, लेकिन व्हाट्सएप पे आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। और मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएंगी, इस वीडियो के एंड में भी मिल जाएंगी। इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए वर्गोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं page of swords and material and spiritual prosperity. तो देखिए ये कार्ड बहुत ही क्लियरली प्रॉस्पेरिटी की बात करता है और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड, मनी पैसे से रिलेटेड किसी लेवल पे किसी तरीके का फ़ायदा गेन आपको हो रहा है या फिर इन्हीं चीज़ों पे बहुत आपका फोकस रह रहा है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप किसी तरीके की चैरिटी करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं, क्योंकि देखिए इस कार्ड में स्पिरिचुअल प्रॉस्पेरिटी भी लिखा हुआ है। तो जो भी गेन हो रहा है कहीं स्पिरिचुअली भी इवॉल्व होने में आपको किसी लेवल पे मदद कर रहा है। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि आप बहुत इमेच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं और अगर ऐसा आप भी पाएँ वर्गोस तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि थोड़े से आप ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड अपने कम्युनिकेशन में रहते हुए दिख रहे हैं, डिफेंसिव होते हुए दिख रहे हैं और इसी वजह से या अदरवाइज़ भी एक फ्रस्ट्रेशन, एक इरिटेशन रह रही है, बहुत क्यूरियोसिटी चीज़ों को जानने के लिए हो रही है। तो देखिए क्यूरियोसिटी होना बहुत अच्छी बात है, क्योंकि जब ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं हम ज़्यादा लर्न करते हैं, हम ज़्यादा नॉलेज भी गेन करते हैं। लेकिन इसी क्यूरियोसिटी की वजह से जब you know एक एंग्शियस एनर्जीज होती हैं या फिर हम इरिटेट होते हैं तो हमें पॉज करके थोड़ी सी अपनी चेकिंग करनी चाहिए और करेक्ट भी अपने आप को करना चाहिए। तो इस चीज़ का ख्याल आप ज़रूर रखें। ओवरऑल के लिए मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड, मनी पैसे से रिलेटेड एक गेन, एक फ़ायदा हो रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं two of swords and authority. और देखिए अथॉरिटी का कार्ड कहीं पावर पोजीशन की बात करता है और कुछ ऐसा ही डीपर लेवल पे आप अपने लिए चाहते हुए दिख रहे हैं। और कहीं देखिए जो भी सर्कमस्टांसेस हैं, जो भी सिचुएशंस हैं, आप कहीं चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेके बहुत ही कॉन्फिडेंटली आगे बढ़ना चाह रहे हैं, सिस्टमेटिकली ऑर्गेनाइज तरीके से हर चीज़ को डील करना चाह रहे हैं। एक डिसिप्लिन अपने पर्सनल फ्रंट में इन जनरल या फिर किसी पर्टिकुलर एरिया से रिलेटेड लाना चाह रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए टू ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि आप काफ़ी स्टक महसूस कर रहे हैं, आप कहीं वो एक्शन, वो इनिशिएटिव नहीं ले पा रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। कहीं देखिए टू माइंड्स में रहते हुए दिख रहे हैं, कहीं बहुत सारी चीज़ों को आप इग्नोर कर रहे हैं, देख के अनदेखा कर रहे हैं, सुन के अनसुना कर रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ वर्गोस तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि कभी-कभी हमें ऐसे लगता है कि इस सिचुएशन में हम स्टक हो गए हैं, हम डिसीजन नहीं ले पाते हैं, क्लियरली चीज़ों को नहीं देख पाते हैं और इसीलिए हम चीज़ों को अवॉइड भी करते हैं, क्योंकि हमें पता होता है अगर हमने अपफ्रंट होके चीज़ों को डील किया तो हम परेशान हो सकते हैं। लेकिन in the process back end पे चीज़ें एकोमुलेट होती रहती हैं और एक दिन इतनी बड़ी होके हमारे सामने आ जाती हैं कि हमारे लिए उनको डील करना मुश्किल हो जाता है और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। तो देखिए टेम्पररी गेन के बारे में ना सोच के आप लॉन्ग टर्म गेन के बारे में सोचें और टेम्पररी अगर कुछ इशू भी है उस चीज़ को अपफ्रंट होके डील करने में तो उससे आप ना घबराएं, आप एक्शन लें, इनिशिएटिव्स लें, डिसीजन लें, चॉइस लें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए गिविंग एंड रिसीविंग का कार्ड है। देखिए बहुत ही क्लियरली ये कार्ड शेयरिंग एंड केयरिंग की बात करता है और कुछ ऐसी ही एनर्जीज़ में आप लोगों के लिए गाइडेंस है कि इस वीक आप रहें। लेकिन देखिए जो भी गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज़ हैं उनमें साथ ही साथ एक बैलेंस आप ज़रूर रखें, क्योंकि कभी भी बैलेंस बिगड़ता है किसी भी चीज़ को लेकर तभी हमारी लाइफ में इश्यूज़ और मसले भी होते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल अगेन आप ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से रेड कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।